Hello guys, welcome back to this channel. So finally friends, Chinese market में OnePlus Ace 3V smartphone launch हो गया है और ये स्मार्टफोन गाइस इंडियन मार्केट में आपको as OnePlus Nord 4 name के साथ देखने को मिलेगा। और आज के इस वीडियो में फ्रेंड्स इस स्मार्टफोन के सभी कंफर्म डिटेल्स पर बात करेंगे, लाइक इसमें आपको क्या कुछ फीचर्स मिलने वाले हैं, स्मार्टफोन की इंडियन मार्केट में आपको प्राइस क्या देखने को मिलेगी और ये स्मार्टफोन गाइज इंडियन मार्केट में कब तक लॉन्च होने वाला है। सो वीडियो पसंद आए लाइक जरूर कर देना और चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब भी कर लो डेली ऐसे ही स्मार्टफोन से रिलेटेड वीडियोस पाते रहने के लिए। सबसे पहले फ्रेंड्स बिल्ड क्वालिटी डिजाइन वगैरह के बारे में बात करें तो OnePlus Nord 4 smartphone का डिजाइन आप ऑलरेडी देख चुके हो, कुछ इस लुक एंड डिजाइन के साथ ये स्मार्टफोन आने वाला है। और स्मार्टफोन में गाइस प्लास्टिक फ्रेम दिया गया है और बैक साइड पे आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस की प्रोडक्शन मिलेगी। तो बिल्ड क्वालिटी स्मार्टफोन में डिसेंट मिलने वाली है। और यहाँ पर फ्रेंड्स आपको I P sixty five rating भी देखने को मिल जाएगी, जो कि अच्छी बात है। और स्मार्टफोन में आपको अलर्ट स्लाइडर भी डेफिनेटली देखने को मिलेगा, जो कि वन प्लस की लेगेसी रहती है। और ये स्मार्टफोन गाइस 200 ग्राम वेट के साथ आता है। बाकी यहाँ पर आपको 8 एम एम थिकनेस देखने को मिलेगी। सो डेफिनेटली ये स्मार्टफोन थोड़ा बल्कि होने वाला है। एंड अब दोस्तों डिस्प्ले के बारे में बात करें तो OnePlus Nord 4 smartphone में आपको 6.74 इंचेस का अगेन एक 1.5 के रेजोल्यूशन वाला फ्लैट ओलेड पैनल मिलने वाला है। और यहाँ पर friends 10 bit colours H D R ten plus का सपोर्ट भी दिया गया है और बेजल चिन का साइज लिटरली काफी ज्यादा कम देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर आपको स्क्रीन टू बॉडी रेशियो 92% से ऊपर देखने को मिलेगा और कलर्स वगैरह भी काफी शार्प और वाइब्रेंट रहने वाले हैं। तो कंटेंट वॉचिंग के लिए स्मार्टफोन डेफिनेटली काफी बढ़िया रहेगा। आगे स्मार्टफोन में 120 हर्ट्ज की हायर स्क्रीन रिफ्रेश रेट का सपोर्ट भी दिया गया है और आपको 2150 नीट्स की पीक ब्राइटनेस का सपोर्ट देखने को मिलेगा, जो कि काफी अच्छी ब्राइटनेस है। आउटडोर कंडीशन में विजिबिलिटी आपको बढ़िया देखने को मिल जाएगी। और ये smartphone guys under display fingerprint scanner के साथ देखने को मिलता है। सेकंड दोस्तों परफॉर्मेंस की बात करें तो OnePlus Nord 4 smartphone में यहाँ पर काफी अच्छा अपग्रेड किया गया है, because smartphone में Snapdragon 7 plus Gen 3 processor देखने को मिलता है, जो कि काफी ज्यादा पावरफुल प्रोसेसर है, because इसके अंततः स्कोर्स निकल कर आए हैं जो कि हमें 1.5 मिलियन तक देखने को मिल जाते हैं। सो स्मार्टफोन में आपको परफॉर्मेंस स्नैपड्रैगन 8s जेन 3 के इक्वल देखने को मिलेगी, जो कि काफी ज्यादा पावरफुल प्रोसेसर रहता है। तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस के अंदर कोई भी इश्यूज देखने को नहीं मिलेंगे। इस स्मार्टफोन में आप हार्डकोर गेमिंग ईजिली कर पाओगे। बाकी ये चिपसेट 4 नैनोमीटर फैब्रिकेशन पर बेस्ड है, तो बैटरी ड्रेन भी आपको कम देखने को मिलेगा। और स्मार्टफोन में guys L P D D R five X RAM U F S four point zero storage देखने को मिलती है। और ये smartphone out the box Android 14 पर आएगा, जहां पर आपको ऑक्सीजन ओएस 14 का सपोर्ट इंडियन मार्केट में मिलेगा। और उस स्मार्टफोन में गाइज आपको 3 इयर्स के मेजर ओएस अपडेट्स भी दिए जाएंगे। और गाइज कैमरा डिपार्टमेंट के बारे में बात करें तो OnePlus Nord 4 smartphone के चाइनीज वेरिएंट में हमें 50 मेगापिक्सल का I M X eight eight two main sensor देखने को मिला है, जो कि ओ I S based है और कैमरा क्वालिटी डेफिनेटली बढ़िया देखने को मिल जाती है। लेकिन इंडियन वेरिएंट के अंदर आपको Sony I M X eight ninety main sensor देखने को मिलेगा, जो कि ओ I S के साथ आने वाला है। सो कैमरा क्वालिटी आपको यहाँ पर ज़्यादा बेटर देखने को मिलेगी। बाकी स्मार्टफोन में 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रावाइड सेंसर दिया गया है, जो कि अगेन सोनी का सेंसर रहता है। बाकी स्मार्टफोन के रियर कैमरा से आप फोर के सिक्सटी एफ पी एस तक मैक्स वीडियो शूट भी कर पाओगे। फ्रंट की बात करें तो स्मार्टफोन में 16 मेगापिक्सल का सेंटर पंचोल सेल्फी कैमरा दिया गया है और इसके फ्रंट कैमरा से फ्रेंड्स आप फुल एच डी थर्टी एफपीएस तक मैक्स वीडियो शूट कर पाओगे। यहीं पे स्मार्टफोन की बैटरी लाइफ और चार्जिंग कैपेसिटी के बारे में बात करें तो यहाँ पर फ्रेंड्स इस बार ह्यूज अपग्रेड किया गया है। OnePlus Nord 4 smartphone में इस बार आपको 5500 mAh की ह्यूज बैटरी देखने को मिलेगी और स्मार्टफोन में जो प्रोसेसर यूज किया गया है वो काफ़ी ज़्यादा पावर एफिशिएंट रहता है, तो बैटरी बैकअप स्मार्टफोन में आपको इंसेन देखने को मिल जाएगा। अगर आप हैवी यूजेस भी करते हो तो एक दिन का बैटरी बैकअप स्मार्टफोन में आपको ईजिली मिलने वाला है। बाकी स्मार्टफोन को चार्ज करने के लिए 100 वोल्ट की वाइड फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी मिल जाता है, तो स्मार्टफोन में आपको चार्जिंग स्पीड भी बढ़िया देखने को मिलेगी। लेकिन फ्रेंड्स स्मार्टफोन में आपको USB 2.0 type C port देखने को मिलेगा। बाकी कुछ अदर डिटेल्स के बारे में बात करें तो OnePlus Nord 4 smartphone में डुअल स्टीरियो स्पीकर्स दिए गए हैं, जहां पर डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। तो कंटेंट वॉचिंग के टाइम यहां पर आपको साउंड भी काफी बढ़िया देखने को मिलेगी। और स्मार्टफोन में गाइज आईआर ब्लास्टर भी दिया गया है, N F C Widevine L one का सपोर्ट भी आता है, तो ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स पर आप एच डी आर में कंटेंट एंजॉय कर पाओगे। बाकी स्मार्टफोन में एक्स एक्सिस मोटर आती है, तो हैप्टिक्स भी आपको सॉलिड देखने को मिलेंगे। और OnePlus Nord 4 smartphone में कनेक्टिविटी के लिए वाईफाई 6 ब्लूटूथ वर्जन 5.4 का सपोर्ट दिया गया है, तो कनेक्टिविटी स्मार्टफोन में आपको काफ़ी सॉलिड देखने को मिलेगी। Overall guys OnePlus Nord 4 smartphone में फीचर्स इस बार आपको काफ़ी तगड़े देखने को मिलने वाले हैं। वैसे फ्रेंड्स प्राइसिंग के बारे में बात करें तो OnePlus Nord 4 smartphone Chinese market के अंदर ट्वेंटी थ्री थाउजेंड रुपीज़ का लॉन्च हुआ है, लेकिन फ्रेंड्स इंडियन मार्केट में ये स्मार्टफोन आपको eight one twenty eight G B base variant के साथ देखने को मिलेगा और इसकी starting price thirty three thousand triple nine rupees देखने को मिलेगी। और इस प्राइस रेंज के अकॉर्डिंग डेफिनेटली गाइस स्मार्टफोन में फीचर्स काफ़ी तगड़े देखने को मिलते हैं और ये स्मार्टफोन गाइस एक बेस्ट ऑलराउंडर स्मार्टफोन होने वाला है। लेकिन friends eight one twenty eight G B variant के साथ आपको L P D D R five RAM के साथ U F S three point one storage देखने को मिलेगी। वैसे फ्रेंड्स लॉन्चिंग के बारे में बात करें तो OnePlus Nord 4 smartphone Indian market में आपको नेक्स्ट मंथ देखने को मिलने वाला है और मेरे अकॉर्डिंग गाइस ये स्मार्टफोन इंडियन मार्केट में आपको मिड अप्रैल से पहले ही इंडियन मार्केट में देखने को मिल जाएगा। सो फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। होपफुली आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और डेली ऐसे ही स्मार्टफोन से रिलेटेड अपडेट्स के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना।